मैं आपका मेंटोर ए के सिंह और आज फिर हम अपने BLIS 103 को देखेंगे जो Uttarakhand open University का है। और Uttarakhand open University का जो BLIS 103 चल रहा है उसमें हम थर्ड चैप्टर को कहीं ना कहीं शुरू कर चुके हैं, जिसमें हमने कहीं कहीं ना कहीं और पुस्तकालय वर्गीकरण की प्रजातियां जान ली है और कहीं ना कहीं छः के छः आपको बता दिए। तो चलिए पहली प्रजाति को देखते हैं। तो सबसे पहले क्या करना है, सबसे पहले क्या करना है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को Subscribe करना है, वीडियो को ज़्यादा से Share करना और टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके रखना है, जिससे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कोई हो तो आपको दे दी जाए। <clears throat> Unit number one, lesson number third, और इसका आज का टॉपिक है शुद्ध परिगणनात्मक <coughs> सॉरी वर्गीकरण। ठीक है, जिसे हम क्या कहते हैं, प्योरली इमर्टिव क्लासिफिकेशन। ठीक है, अब ये है क्या, यानी कि जो आपके परिगणनात्मक वर्गीकरण पद्धति में अनुसूची काफ़ी लंबी होती है। क्या होती है, लंबियाँ होती है। कितनी, यानी कि इसमें क्या होती है, सबसे पहली बात आपको पता होनी चाहिए <clears throat> sorry, जो अनुसूची है, अनुसूचियाँ काफ़ी लंबी होती हैं होती है। इसमें क्या होता है, क्या है, साथ ही साथ नई नई विषयों और कहीं ना कहीं जो चीज़ें क्या है निरंतर अत्यंत तीव्र गति से चल रही होती हैं उसको शामिल किया जाता है। ऐसे वर्गीकरण में जो कहीं ना कहीं आपका परिगणनात्मक पद्धति के नीचे आता है वो उसमें नए विषयों को और वर्तमान विषय जो वर्तमान विषय चल रहे होते हैं उनको क्रम में रखने का अत्यंत कठिन हो जाता है। जैसे कि आपका कोई नया विषय आ गया, ठीक है, और उसे कहीं ना कहीं आपको एडजस्ट करना है, तो साथ ही कहीं ना कहीं परिगणनात्मक वर्गीकरण में अंकों को अर्थपूर्ण पक्ष के में विभाजित किया जाता है। अर्थपूर्ण पक्ष में विभाजित करने का प्रयास करा जाता है, पर वह प्रयास संभव नहीं है। ठीक है, अगर आपसे कोई परिभाषा पूछने लगे, यानी कि इसकी परिभाषाएं क्या हैं, परिभाषा में आपको क्या है, ऐसा रंगानाथन जी द्वारा, यानी रंगानाथन जी ने क्या कहा, रंगानाथन जी ने अपनी पुस्तक अपनी पुस्तक प्रोलोगोमिना टू library क्लासिफिकेशन में बताया है, यानी कि उन्होंने क्या कहता है, अध्ययन में सी यू सी यू में परिगणनात्मक वर्गीकरण को इस प्रकार परिभाषित किया है कि <clears throat> sorry कि वर्गीकरण के लिए एक परिगणनात्मक पद्धति अनिवार्य रूप से सभी विषयों के लिए अत्यंत और यानी कि अति वर्तमान और कहीं ना कहीं भविष्य की गणना के लिए एक सुनिश्चित यानी कि सूची होती है, यानी कि ठीक है। तो कहीं ना कहीं ये क्या करता है, चीज़ों को लेके चलता है और कहीं ना कहीं यानी कि past, on the past and the present, क्या करता है, ऑन the past और प्रेजेंट की बात करता है। और कहीं ना कहीं हम जो क्या करते हैं आपकी फ्यूचर की यानी कि फ्यूचर की बात को भी लेके चलते हैं। इस पर यानी कि इस प्रणाली के अंतर्गत जो होता है ज्ञान जगत का जो भूत, वर्तमान और भविष्य को संभावित विषयों को अनुसूचित करने के लिए क्या है, क्रम कर दिया जाता है। क्या कर दिया जाता है, क्रम कर दिया जाता है। और शुद्ध परिगणनात्मक वर्गीकरण जो है पद्धति library का ऑफ कांग्रेस वर्गीकरण पद्धति की सबसे अच्छी उदाहरण है। किसका, library ऑफ कांग्रेस वर्गीकरण की। ठीक है, इस चीज़ का ध्यान रखना। ठीक है, ये किसका उदाहरण है, यानी कि library ऑफ कांग्रेस का और आपको देखने के लिए मिलेगा। ठीक है, और दूसरा आपका है राइडर्स इंटरनेशनल क्लासिफिकेशन का। ठीक है, इसमें क्या हुआ, यानी कि इसमें सटीक उदाहरण दिया है। इसमें कितने हैं, अट्ठारह हजार, अट्ठारह हजार क्या है विषयों का परिगण किया जाता है। इस अधिकांश यानी कि मिश्रित विषयों के रूप में किया जाता है। किस रूप में करा जाता है, मिश्रित रूप में करा जाता है। तो यहाँ पर आपको ये चीज़ें देखने के लिए मिलेगी। तो पहला जो है उसका यानी कि हमने पहला जो टॉपिक था हमारा पहला कर लिया है। अब आते हैं दूसरे वाले पर, यानी कि दूसरा आपका क्या है, ऑलमोस्ट। ठीक है, ऑलमोस्ट वाले पे चलते हैं। तो सबसे पहले क्या करते हैं, हमने पहले वाला कर लिया, फिर हम इसके बाद दूसरा, तीसरा, इस तरह से छठे तक चलेंगे। ठीक है, आशा करता हूँ आपको वीडियो पसंद आई। वीडियो पसंद आई तो लाइक करें, चैनल को Subscribe करें, वीडियो को ज़्यादा से Share करें। Thank you.